हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आज हम करेंगे एक नए महीने के Current Affairs। तो जून फर्स्ट वीक के Current Affairs को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बता दूं, आप लोगों के जो वीकली Test होते हैं जो हमारी ऐप पे कंडक्ट करवाए जाते हैं वो अपलोड हो चुके हैं, मई महीने के भी और जून के भी। आप उनको अटेम्प्ट कर लीजिएगा और देख लीजिएगा कि आपकी क्या परफॉर्मेंस चल रही है। साथ ही साथ मई महीने के कंपाइल्ड Current Affairs भी हम लोगों ने अपलोड कर दिए, तो उसको भी आप लोग डाउनलोड करके प्रिंट करवा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, VLW के लिए जो हमारे रिमेनिंग लेक्चर्स थोड़े से बचे थे उस पर हम लोग काम करके फिर यहाँ पे आप लोगों के प्रैक्टिस सेट शुरू कर देंगे। आप लोगों को प्रैक्टिस सेट हर ऑल्टरनेट डेज पे मिलना शुरू हो जाएगा। कश्मीर यूनिवर्सिटी का भी जो कोर्स है Junior Assistant का आपके लिए अवेलेबल है। साथ ही साथ JKS के Test आप लोगों को छह जो है वो मिल चुके हैं। अब चार रिमेनिंग चार Test जो है वो आपके UPSC पैटर्न पे होंगे, तो वो थोड़ा सा आप लोगों को टाइम लगेगा, बट ये आपको सब हमारी ऐप पे मिल जाएंगे। अगर आप लोग जम्मू से हैं, आप लोग हमारी लाइब्रेरीज में भी विजिट कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं। अगर आपको गाइडेंस चाहिए या कोई भी आप एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं या अगर आपको कोई डाउट है, आप हमें इन नंबर पे मेल या फिर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें बाकी चैनल्स पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। Recently world no tobacco day जो है वो ऑब्जर्व करा गया था थर्टी फर्स्ट मई के दिन। इस दिन इसकी थीम क्या रखी गई थी? तो देखो, जितने भी ये डेज रहते हैं ये काफी इंपॉर्टेंट है। इनसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आज की डेट में जो चल रहा है वो चल रहा है इनकी थीम। तो थीम क्या थी इस बार वर्ल्ड नो टोबैको डे की? तो इसकी थीम थी we need food not tobacco. तो यहाँ पे इसको याद रखिएगा। WHO ने ये डे जो है 1987 में शुरू करा था। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसको शुरू करा था 1987 में। उसके बाद से ये हर साल मनाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की अगर मैं बात करूं तो इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को जिनेविया में देखने को मिल जाएगा। जिनेविया जो है वो स्विट्जरलैंड में है। इसके साथ ही एक और चीज याद रखना, WHO के जो डायरेक्टर जनरल हैं उनका नाम भी आप लोग याद रखना, इनका नाम है टेड्रोस एडनोम गेब्रेयसस। तो यहाँ पे इनका नाम भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, 57 ज्ञानपीठ अवार्ड जो है ये मिला है पीएस श्रीधरन पिल्लई को, जो कि गवर्नर है गोवा के। आ, किसको ये अवार्ड मिला है? इनके द्वारा, इन, इन्होंने ये अवार्ड जो है ये दिया था। तो ये कोंकणी राइटर हैं दामोदर माउजो, इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये अवार्ड्स काफी इंपॉर्टेंट हैं, ये पूछे जाते हैं एग्जाम में। साथ ही साथ अब आपके दिमाग में आएगा कि इन्होंने ये अवार्ड क्यों दिया है। तो देखो, ये अवार्ड जो है ये इवेंट था राज्य भवन जो पनाजी में है गोवा में, जो गोवा की कैपिटल है वहां पे किया गया था। और गोवा के जो गवर्नर है इन्होंने इस अवार्ड को दिया है यहाँ पे। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेगा? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर में कई बार पूछा जाता है डायरेक्ट कि दामोदर माउजो जो है ये किस लैंग्वेज में लिखते हैं। ठीक है, तो याद रखना ये कोंकणी में लिखते हैं। ये कोंकणी राइटर हैं और ये फोर्टी सेकेंड जो था, अगर मैं बात करूं ये ये जो अवार्ड है ये फिफ्टी सेवेंथ एडिशन था इसका, और ये सेकंड कॉन्कनी राइटर हैं जिन्हें ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। पहले कॉन्कनी राइटर कौन से थे? तो वो थे रविंद्र केलकर जी, जो कि कॉन्कनी में लिखते थे, बट एग्जाम में आपको इनके पूछे जाने के चांसेस ज्यादा हैं, तो यहाँ पे इनका नाम याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। मई महीने में ही एंडिंग में Union Ministry of Health and Family Welfare के जो मिनिस्टर हैं डॉक्टर मनसुख मांडविया जी, इन्होंने इनॉग्रेट करा था National Training Centre for Food Safety and Standard Authority of India FSSAI का एक यहाँ पे सेंटर जो है वो शुरू किया गया था, इनॉग्रेट करा गया था। ये कहाँ पे करा गया है? तो देखो ये जो है मनसुख मांडविया जी के द्वारा करा गया था इनॉग्रेट उत्तर प्रदेश में गाजियाबाद में। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में ये जो सेंटर है ये इनॉग्रेट करा गया था, जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के। देखो उड़ीसा की अगर मैं बात करूं, अभी रिसेंटली यहाँ पे एक बहुत बड़ा ट्रेन एक्सीडेंट हुआ था। अब यहाँ पे दो से तीन चीजें जो है वो स्टैटिक जीके की फॉर्म में आपसे पूछी जा सकती है। सबसे पहली चीज क्या है, आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि इस समय हमारे रेल मिनिस्टर कौन है। देखो ये क्वेश्चंस जो है स्टैटिक जीके में पूछे जाते हैं। रेल मिनिस्टर के साथ साथ आप लोगों को मुझे बताना है कि उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है। तो ये दो क्वेश्चंस आप लोगों के होमवर्क है, इनको आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की अगर मैं बात करूं, थर्टी फर्स्ट मई के दिन कौन सी ऐसी पहली कंट्री बनी है जिसने रेगुलेट करा है एंटी टोबैको वार्निंग्स को ऑन ओटीटी, यानी over the top platforms by releasing OTT guidelines for the regulation of the online deposition of tobacco products in online curated content. तो देखो आ, यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। आपको बताया मैंने वर्ल्ड नो टोबैको डे कब मनाया जाता है, थर्टी फर्स्ट को मनाया गया था, थर्टी फर्स्ट मई को। और इस दिन बहुत सारी चीजें जो है वो की गई थी। और पहली कंट्री कौन सी बन गई है, तो ये पहली कंट्री जो है ये इंडिया ही बनी है। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है जिसमें आपका डिज्नी हॉटस्टार आ जाता है, अमेजॉन प्राइम आ जाता है, नेटफ्लिक्स आ जाता है। अब इन सबको क्या कहा गया है, इन सबको अब यहाँ पे ये कहा गया है कि ओटीटी गाइडलाइंस जो है वो निकाली जाएंगी, जिसमें जो रेगुलेशंस के तहत जितना भी टोबैको प्रोडक्ट्स का जो यूज होता है ऑनलाइन कंटेंट में उस पर ध्यान रखा जाएगा। तो ये इंडिया पहली कंट्री बनी है जिसने ये गाइडलाइंस निकाली है एंटी एंटी टोबैको डे के दिन, तो यहाँ पे इसको याद रखना। अब एक और क्वेश्चन यहाँ पे बनता है कि किस मिनिस्टर ने ये कहा है। तो देखो ये जो गाइडलाइंस है ये health and family welfare minister जो है मनसुख मांडविया जी, इन्होंने ही यहाँ पे ये कहा है, तो इनका नाम भी याद रखिएगा। मनसुख मांडविया जी क्या है, ये हमारे health and family welfare minister हैं, तो इनके बारे में भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, आ, कौन सा ऐसा एम्स है जो कि पहला बन चुका है by the National Accreditation Board for Hospitals and Health Care Providers में? तो पहला ऐसा कौन सा है जो यहाँ पे आया है? अगर मैं एम्स की बात करूं तो एम्स नागपुर जो है, जो महाराष्ट्र में है, ये ऐसा पहला बना है to be accredited by the National Accreditation Board for Hospital and Health Care Providers. तो यहाँ पे इसको भी याद रखिएगा। ये जो है, अब NABH की अगर मैं बात करूं तो ये क्या करते हैं, NABH जो है ये कांस्टेंट बोर्ड है जो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा सेटअप करा गया है, ताकि ये पूरा ध्यान रख सके हर एक चीज को यहाँ पे लेके कि किस तरीके से जो हेल्थ केयर क्वालिटी है उसको स्टैंडर्ड्स को मेंटेन किया जा रहा है। तो यहाँ पे याद रखिएगा पहला कौन सा बना है, तो ये है एम्स नागपुर जो कि महाराष्ट्र में है। कौन सा ऐसा हेलीकॉप्टर है इंडियन नेवी का जिसने रिसेंटली लैंड करा है पहली बार on the Indian naval ship INS Vikrant? अब देखो आईएनएस विक्रांत से आप लोगों को यहाँ पे बहुत सारी चीजें स्ट्राइक करेगी। आईएनएस विक्रांत बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसके रिलेटेड जो भी करंट इवेंट्स होते हैं वो सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। आईएनएस विक्रांत क्या है? आईएनएस विक्रांत पहला इंडिजिनसली डेवलप्ड, यानी कि ये ऐसा है जो हम लोगों ने खुद बनाया है। ये क्या है? ये है एयरक्राफ्ट कैरियर, ठीक है। एयरक्राफ्ट कैरियर बहुत कम देशों के पास है, खुद के बनाए हुए तो बहुत ही कम देशों के पास है। इसमें होगा क्या, तो इसमें पहला कौन सा ऐसा हेलीकॉप्टर है जिसने लैंड करा है, ठीक है। तो यहां पे आपको बता दूं ये है MH-60R हेलीकॉप्टर जिसने लैंड करा है आईएनएस विक्रांत पे, तो इसको याद रखना। और ये पहला हेलीकॉप्टर बना है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये anti surface and anti submarine warfare capabilities रखता है, तो बस इतना आप लोगों को याद रखना है इस क्वेश्चंस को लेके, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, आईएनएस विक्रांत तो ऑलरेडी पूछा जा चुका है पेपर्स में, तो ये क्वेश्चन भी पूछे जाने के चांसेस आपके बनते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी कौन से यूनियन मिनिस्टर हैं जिन्होंने रिसेंटली लॉन्च करा है unified registration portal for biogas compressed biogas plants under galvanising organic bio agro resources Dhan, यानी कि गोवर्धन स्कीम के तहत। देखो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज से दो से तीन साल पहले क्या था, वहां पे पूछा जाता था गोवर्धन की फुल फॉर्म क्या है, या फिर यहाँ पे पूछा जाता था G stands for, O stands for. तो आपको सबसे पहली चीज क्या है, आपको ये पूरे गोवर्धन स्कीम की फुल फॉर्म को याद रखना है, ठीक है। दूसरी चीज अगर मैं यहाँ पे बताऊं, ये किया गया है गजेंद्र सिंह शेखावत जी के द्वारा, जो इस समय हमारे जल शक्ति के मिनिस्टर हैं। इन्होंने एक पोर्टल बनाया है, यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन पोर्टल बनाया है बायोगैस और कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट्स के लिए। तो यहाँ पे इसको आप लोग याद रखिएगा।
काफी इंपॉर्टेंट होगा ये क्वेश्चन भी। और ये क्वेश्चन अगर गोवर्धन स्कीम से रिलेटेड है तो गोवर्धन स्कीम की सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, मैं आप ये क्वेश्चन जो है ये नाबार्ड के एग्जाम में पूछा गया था। नाबार्ड के अलावा अगर मैं बात करूं, यही क्वेश्चन आपका आरबीआई में भी पूछा गया था कि फुल फॉर्म क्या है। तो ये क्वेश्चंस बहुत बार पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखिएगा। और यूनियन मिनिस्टर ऑफ जल शक्ति जो है गजेंद्र सिंह शेखावत जी, इन्होंने यहाँ पे एक पोर्टल जो है ये लॉन्च करा है। तो ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, according to the employees provident fund organisation यानी कि EPFO की अगर बात की जाए, पेरोल रिपोर्टिंग डेटा एनालिसिस इनका जो रिसेंटली मई के एंडिंग में आया था, 1.39 crore people found new formal jobs in India, which states had recorded the highest number of formal jobs creation, contributing around 22% of the total job new jobs created in India. तो देखो ये डेटा जो है ये अपने आप में ही बहुत ही एक इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली चीज आप लोग देख सकते हैं, ये कहा गया है कि टोटल कितनी करोड़ फॉर्मल जॉब जो है वो क्रिएट की गई है, वो है 1.39 करोड़ और 22% इसका एक ही स्टेट से आया है। तो वो कौन सी स्टेट है जिसने जनरेट किया, तो वो है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के द्वारा 22% अगर बात की जाए हाईएस्ट जो पेरोल डेटा एनालिसिस आया है उसके तहत अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो है महाराष्ट्र के द्वारा की गई। अगर मैं पिछले ही साल की कंपैरिजन में बात करूं तो 13% जो है वो इंक्रीज हुई है। आ, तो यहाँ पे इसको याद रखिएगा, ये ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। अगर आपसे पेपर में पूछा जाएगा कि सेकंड हाईएस्ट कौन सी थी, तो सेकंड हाईएस्ट भी याद रखना ये थी तमिलनाडु। तमिलनाडु ने सेकंड हाईएस्ट जो है वो जनरेट करी है। आप लोगों को बस इतना याद रखना है। थर्ड पे कर्नाटका है, फोर्थ में हरियाणा, फिफ्थ में गुजरात। तो बस इससे ज्यादा आपको याद नहीं रखना, आपको बस फर्स्ट और सेकंड पे याद रखना है। और ये भी याद रखना है कि ये डेटा रिलीज किसके द्वारा किया गया था। EPFO का अभी रिसेंटली एग्जाम है तो वहां पे ये क्वेश्चन जो है ये पूछे जाने के चांसेस बन जाते हैं। EPFO के द्वारा जो रिपोर्ट्स आती है तो ये आपको वहां पे देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की अगर मैं बात करूं, किसके द्वारा जीता गया है Dhofar municipality men junior Asia cup 2023। ये एक international under 21 field hockey championship है जो खेली जाती है। तो ये किसके द्वारा जीता गया है, तो आपको ये भी याद रखना है, ये जीता गया है इंडिया के द्वारा। इंडिया ने इस टूर्नामेंट को जीता है। और ज्यादा इंपॉर्टेंट कब बन जाता है, जब इंडिया ने किसको हराया है फाइनल में, तो इंडिया ने फाइनल में हराया है पाकिस्तान को। ठीक है, ये जूनियर एशिया कप था। अब पेपर में डायरेक्ट पूछा जाएगा कि Dhofar municipality men junior Asia cup किससे रिलेटेड है, किस गेम से रिलेटेड है, तो ये हॉकी, फील्ड हॉकी चैंपियनशिप थी। पहला पॉइंट याद रखिएगा। दूसरा पॉइंट ये याद रखिएगा, जीता किसने, इंडिया जीतती है तो पेपर में क्वेश्चन ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट बन जाता है, और अगर पाकिस्तान को हरा के जीतते हो तो वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। ठीक है, अब ये टूर्नामेंट हुई कहां पे है अगर ये पूछा जाएगा, तो ये टूर्नामेंट हुई है ओमान में। ठीक है, ओमान में ये की गई है। ओमान की कैपिटल क्या है, ओमान की कैपिटल है आपकी मस्कट। तो ये भी याद रखना, कई बार आपसे स्टैटिक जीके की फॉर्म में क्वेश्चंस बन जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं, कौन सा बैंक ऐसा है जिसने अनाउंस करा है nomination for the first edition of the Rashtrabhasha Samman awards to.
to promote literary works in various Indian languages listed under the eighth schedule of the Constitution of India. तो देखो यहाँ पे क्या है, राष्ट्रभाषा सम्मान हर साल मिलते हैं, बहुत सारे बैंक जो है इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो राष्ट्रभाषा सम्मान अवार्ड्स के लिए किसने ये किया है, पहला एडिशन ये किया गया है बैंक ऑफ बड़ौदा के द्वारा। बैंक ऑफ बड़ौदा ने यहाँ पे किया है और 11 जून को कहा जा रहा है, यानी कि कल ये अनाउंस किया जाएगा जो भी यहाँ पे विनर होगा इसका। आ, तो यहाँ पे 12 जो है टाइटल्स होंगे जिसमें ओडिया, उर्दू, पंजाबी, नेपाली, बंगाली, मराठी ये सब यहाँ पे आ जाएंगी। और यहाँ पे पूरा डिटेल में किया जाएगा और जितनी भी एट्थ शेड्यूल में लैंग्वेजेस आती है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उन सबको लेके यहाँ पे किया गया है। और जो अवार्ड्स होगा ये दोनों को मिलेगा, जो ऑथर होगा ओरिजिनल वर्क का और जो उसका ट्रांसलेटर होगा हिंदी में। तो ये दोनों याद रखिएगा किसके द्वारा पहला एडिशन किया गया है, ये बैंक ऑफ बड़ौदा के द्वारा किया गया है। बैंक ऑफ बड़ौदा का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ये वडोदरा में है, यानी कि गुजरात में। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी ऐसी एक्सरसाइज थी जिसको रिसेंटली कंडक्ट करा गया है साउथ वेस्टर्न यानी कि Saptashakti command of the Indian Army in the western boundary borders of Rajasthan and Punjab. देखो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसका नाम क्या है, ये है सुदर्शन शक्ति। सुदर्शन शक्ति ये जो चार दिन की एक्सरसाइज थी ये कंडक्ट करी गई थी वेस्टर्न बॉर्डर्स में हमारे राजस्थान और पंजाब के। और ये जो है ये पूरा जो इंडियन आर्मी का जो एक प्रॉपर जो पूरा एक प्रिपेयरनेस होती है कि किस तरीके से कल को कोई भी अगर चीज़ हो जाए तो उसमें किस तरीके से पार्ट लेंगे। जॉइंट वॉर एक्सरसाइज होती है जिसमें बहुत सारी यूनिट जो है इंडियन आर्मी की और बहुत अलग अलग डिफेंस फोर्सेस की जो है यहाँ पे पूरा सिनेरियोस क्रिएट करके उस तरीके से यहाँ पे काम किया जाता है। तो ये याद रखिएगा इस एक्सरसाइज का नाम सुदर्शन शक्ति। और दूसरा आपको याद रखना है कि ये कंडक्ट कहाँ पे हुई है, ये हुई है राजस्थान और पंजाब के बॉर्डर्स में। तो ये दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, द टाइम्स हायर एजुकेशन, इनकी एक इम्पैक्ट रैंकिंग्स आई थी 2023 की, जो कि जून महीने में रिलीज करी गई है। कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटी है जो इमर्ज करी है as a top Indian university और उसका रैंक ग्लोबली रहा है फिफ्टी सेकेंड। और वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी जो ऑस्ट्रेलिया की है उसने टॉप करा है कितनी बार, यानी कि कौन सी बार फिर से इन्होंने टॉप करा है लगातार। तो देखो अगर मैं इंडिया की बात करूं तो हमारी टॉप यूनिवर्सिटी जो है वो है अमृता यूनिवर्सिटी, अमृता विश्वा यूनिवर्सिटी, ठीक है। और अगर यहाँ पे बात करूं कि जो वेस्टर्न सिडनी है इन्होंने ये लगातार कितनी बार ये जो जो पोजीशन है जीती है, तो ये भी आपको याद रखनी है। इंडिया की टॉप यूनिवर्सिटीज में अमृता यूनिवर्सिटी जो है ये बनी है। कहाँ पे है अमृता, इसका नाम आप पूरा थोड़ा सा क्लियर कर लीजिएगा, विश्वा विद्या पीठम इसका जो ओरिजिनल नाम है वो ये है। कहाँ पे है ये? ये है कोयम्बटूर। कोयम्बटूर कहाँ पे है? वो है तमिलनाडु में। और यहाँ पे ये भी याद रखना, जो जीता गया है ऑल ओवर इंडिया, अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो ये है हमारी वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी के द्वारा। ठीक है, यहां तक इतना क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, एक सेकेंड रुकिएगा जी। United Nation World Bicycle Day कब मनाया जाता है? और हाँ, एक बार ही रुकिएगा, आपको ये बता दूं, ये लगातार दूसरी बार इन्होंने जीता है। पिछली बार भी ये जीता था, इस बार भी इन्होंने ही जीता है। United Nation World Bicycle Day हर साल मनाया जाता है किस दिन? तो देखो, हर साल यूनाइटेड नेशन बाइसाइकिल डे जो है ये ऑब्जर्व करा जाता है आपका थर्ड जून के दिन। थर्ड जून को ये मनाया जाता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, तो इसको याद रखिएगा। साइकिल्स की अगर मैं बात करूं तो इनको लेके बहुत सारी कंट्रीज, इंडिया भी खास तौर पे बहुत ज्यादा यहाँ पे अब रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ शिफ्ट करनी है। तो आप लोगों ने देखा होगा जम्मू में भी, जम्मू कश्मीर में भी स्मार्ट साइकिल्स जो है वो आए हैं, तो इसको भी याद रखना। आ, साथ ही साथ इसकी अगर मैं बात करूं जो थर्ड जून को मनाया जाता है ताकि जितने भी साइकिलिंग को लेके जो बेनिफिट्स होते हैं उसको प्रमोट किया जा सके, तो यहाँ पे इस पॉइंट को भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, name the institute that has recently signed an MOU with the National Dam Safety Authority to establish India's first of its kind national centre for earthquake safety of dams. तो देखो किसने यहाँ पे एनडीएसए के साथ मिलके ये एग्रीमेंट जो है, ये एमओयू जो है ये साइन किया है, तो ये किया गया है Malviya National Institute of Technology जो कि जयपुर में है। इन्होंने ये पहला अपने आप में ही एक ऐसा एमओयू साइन किया है जिसमें अर्थक्वेक सेफ्टी ऑफ डैम्स के ऊपर यहाँ पे कोशिश की जाएगी एक अपना नेशनल सेंटर बनाने की, ताकि कल को अगर कोई अर्थक्वेक भी आते हैं तो उनसे जो डैम्स हैं उन्हें यहाँ पे नुकसान ना हो। एक फाइनेंशियल ग्रांट जो है तीस करोड़ की इस पूरे प्रोजेक्ट को जो है वो मिली है। ठीक है, तो यहाँ पे इसको याद रखना। अब एक सवाल कई बार बच्चों के दिमाग में आता है कि ये सेंटर बनाने से क्या होगा। ठीक है, अब सेंटर बनाने से क्या होगा, सेंटर जो है वो पूरा क्लोजली यहाँ पे वर्क करेगा डैम इंजीनियर्स के साथ, जो रेगुलेटर्स होते हैं, पॉलिसी मेकर्स होते हैं, जितने भी थ्रेट जो है अर्थक्वेक से जो कि डैम सेफ्टी को लेके हो सकते हैं उन सब पे काम करेंगे। एक प्रॉपर स्टडी जो है वो करी जाएगी, सिलेक्ट काफी सारे नेशनल वाइड डैम जो है उनको सिलेक्ट किया जाएगा और उस पर कोशिश की जाएगी कि डेवलप करे और रिवाइज करे सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को, जो कि इंटरनेशनल कोलैबोरेशंस के साथ किया जा सकता है। अब डैम सेफ्टी की अगर मैं बात करूं तो एक एक्ट आया था, डैम सेफ्टी एक्ट।
2021 में ये आया था, जिसमें मेजर जो इश्यूज रहते हैं सेफ्टी को लेके, डैम्स को लेके, उसको जो है वो किया जाता है। जैसे इसमें ऐसा नहीं कि कुछ पर्टिकुलर स्टेट्स को लेके है, ये ऑल ओवर नेशनल इंपॉर्टेंस को टॉप प्रायोरिटी पे इनको रखा गया था। और टोटल कितने डैम्स हैं जिनको इसमें रखा गया है, तो यहाँ पे आपको बता दूं टोटल 5500 डैम्स जो है छोटे बड़े सारे, उनको यहाँ पे नेशनल इंपॉर्टेंस में डाला गया था, और 70 जो थे इनमें से उनको नेशनल इंपॉर्टेंस में डाला गया था। ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, बस इस क्वेश्चन को याद रखना क्योंकि डैम सेफ्टी को लेके बहुत ज्यादा चीजें जो हैं वो की जा रही हैं और उसी में ये पार्ट है। और किसके साथ किया जा रहा है, Malviya national institute of technology जो कि जयपुर में है, यहाँ पे इसको भी याद रखना। कौन सी ऐसी स्टेट या यूटी है जिसके union minister of state independent charge जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जितेंद्र सिंह ने रिसेंटली इनॉग्रेट करा है दो दिन का एक लेवेंडर फेस्टिवल भद्रवाह वैली में। बहुत इंपॉर्टेंट है, वापस से ये शुरू किया जा रहा है। कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में ये है। जितेंद्र सिंह की कॉन्स्टिट्यूंसी भी जम्मू कश्मीर में ही है, उधमपुर से ये जीते हैं इलेक्शन। तो ये याद रखना, ये दो दिन का लेवेंडर फेस्टिवल होगा, भद्रवाह में ये शुरू किया जाएगा। और भद्रवाह को कोशिश की जा रही है इमर्ज करने की as a lavender capital of India. अब ये जो क्वेश्चन है इसको आप लोग याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको याद रखना, ये पूछा जाएगा। तो यहाँ पे साथ ही साथ आप एक और चीज याद रखना, लेवेंडर कल्टीवेशन को क्या कहा जाता है, पर्पल रेवोल्यूशन भी। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, तभी आप लोग देख सकते हैं सबने यहाँ पे पर्पल कपड़े जो है वो पहने हैं, तो इसको याद रखना, ये क्वेश्चन आ सकता है। अब अब कई लोग सोचेंगे कि इनसे फायदा क्या होगा। देखो, सक्सेसफुल जो अडॉप्शन होगी लेवेंडर कल्टीवेशन की, क्योंकि जो भद्रवाह एरिया है वहां पे जितनी भी फार्मर्स को चीज़ों की ज़रूरत होती है नेचुरली वो सब अवेलेबल हैं, इसीलिए यहाँ पे कोशिश की जा रही है कि ऐसी इंडस्ट्री बना दी जाए वहाँ पे जहाँ पे ये जो यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं जे एंड के के या जो स्मॉल स्केल बिजनेसेस हैं उनको यहाँ से जो है फ़ायदा मिल सके, क्योंकि लेवेंडर से लेवेंडर ऑयल, हाइड्रोसोल, बहुत सारी चीज़ें जो है वो बनाई जा सकती हैं। तो यहाँ पे इसीलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है। और जो स्टेट के एग्जाम्स है उसमें तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। पिछली बार भी पूछा गया था, इस बार भी ये आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। Twenty third Dubai open chess tournament हुआ है, सेकेंड कंसेक्यूटिव टाइम किसके द्वारा ये जीता गया है। देखो, चेस के बहुत सारे प्लेयर्स हैं, उनमें कुछ प्लेयर्स ऐसे हैं जो कि इनकी तरह है जो कि लगातार दो दो बार जीत रहे हैं, तो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। किसने जीता है? ये जीता है अरविंद चिदम्बरम ने, इनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इनको आप लोग याद रखना, पेपर में पूछा जाएगा कि, कि किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो यहाँ पे याद रखना ये चेस प्लेयर हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, क्योंकि लगातार दो बार इन्होंने जीता है।
World environment day fiftieth edition था, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ये। मनाया जाता है हर साल 5 जून को। थीम क्या थी इस डे की? तो देखो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की जो थीम थी वो थी सॉल्यूशन टू प्लास्टिक पॉल्यूशन। ये इस बार इसकी थीम रखी गई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है। एनुअली ऑब्जर्व करा जाता है world environment day United Nation environment programme के द्वारा, यूएनईपी के द्वारा। यूएनईपी का हेडक्वार्टर उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, होमवर्क नोट कर लीजिएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना कि ये कहाँ पे है, ठीक है। ये दोनों क्वेश्चंस बहुत बार पूछे जाते हैं। यूएनईपी का हेडक्वार्टर मैं ही आपको बता देता हूँ, ये नैरोबी में है। नैरोबी कहाँ पे है? ये केनिया में है। तो ये बहुत बार पूछा गया है। जे एंड के के अगर मैं स्पेसिफिक एग्जाम्स की बात करूं तो ये अभी तक 5 से 6 बार जो है पेपर में आपको पिछले 3 सालों में ये पूछा जा चुका है अलग अलग एग्जाम्स में, तो ये आप लोग याद रखिएगा। और इस बार इसकी जो थीम थी ये भी आपको पता होनी चाहिए। इसी दौरान international day for the fight against illegal, unreported and unregulated IW fishing 2023 जो है ऑब्जर्व करा गया है 5 जून को, सेम दिन जब हम लोग वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाते हैं। ये कौन सा एडिशन था? ठीक है, ये कौन सा एडिशन था जो इस बार मनाया गया है? तो ये 6th addition था इसका। आपको लेकिन याद रखना है कि ये दिन कब मनाया जाता है, दोनों में से कोई भी एक पूछा जा सकता है। रिसेंट एग्जाम्स अगर होंगे तो उसमें आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। कौन सा ऐसा बैंक है जिसने रिसेंटली लॉन्च करा है एक interoperable cardless cash withdrawal facility to withdraw cash using UPI from the automated teller machine, यानी कि एटीएम से अब आप लोग क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट यूपीआई के थ्रू जो है कैश विड्रॉ कर सकते हैं। आप लोगों को फिजिकल डेबिट कार्ड की जरूरत नहीं है। पहले भी आप लोगों को बता दूं बहुत सारे बैंक्स थे जिन्होंने किया था कैशलेस कैशलेस आप लोग विड्रॉल कर सकते हैं, कार्डलेस, सॉरी कैशलेस लिख रहा हूँ, कार्डलेस विड्रॉल आप लोग कर सकते हैं। आप लोगों के पास अगर कार्ड नहीं है तो भी आप कर सकते हैं, लेकिन इस बार यूपीआई से लिंक किया है, कुछ नई चीज है, तो पहली बार ऐसा ये करा है किसके द्वारा, तो ये किया गया है बैंक ऑफ बड़ौदा के द्वारा, जो अभी हम लोगों ने देखा था राष्ट्रीय भाषा सम्मान पुरस्कार के साथ ही। तो यहाँ पे दोनों चीजें याद रख लेना। और इसी के साथ ही एक और बैंक के रिलेटेड इंपॉर्टेंट न्यूज बता दूं, एसबीआई ने अभी हाल ही में प्रोजेक्ट कुबेर जो है शुरू किया है, which includes the establishment of 4 transaction banking hubs and 1 corporate salary package hub. किस जगह में? तो ये जो हब्स बनाए जाते हैं बड़े बड़े शहरों में, मेट्रो सिटीज में आमतौर पर देखने को मिलते हैं। बेंगलुरु में यहाँ पे इन्होंने जो है ये करा है, तो इसको याद रखिएगा। एसबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? एसबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में, जो कि आपका महाराष्ट्र में है। यहाँ पे इस पॉइंट को याद रखिएगा। और एसबीआई की एक ऐप भी है जिसका नाम है योनो, यानी कि यू ओनली नीड वन। ये ऐप का नाम भी पूछा गया था पहले बहुत बार। वैसे ही हर एक बैंक की अपनी अपनी ऐप है, जैसे केनरा बैंक की ए I one है, ऑल इन वन, एसबीआई की यूनो है, जेके बैंक की भी अलग से है। आप उसका नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताना क्या नाम है। नेक्स्ट पे आते हैं, Which bank has recently unveiled a new campaign my account starts today? देखो यहाँ पे आपको जो क्वेश्चंस हैं ये इंपॉर्टेंट क्यों है मैं आपको वो भी बताऊंगा। अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने जो विराट कोहली है उसको अपना न्यू ब्रांड इन्फ्लुएंसर बनाया। पहले एम्बेसडर बोलते थे, अब इन्फ्लुएंसर्स बोलते हैं। तो ये कौन सा ऐसा बैंक है जिसने किया है? देखो ये किया गया है एचएसबीसी के द्वारा। एचएसबीसी की फुल फॉर्म क्या है? ये है Hong Kong and Shanghai Banking Corporation Limited, ठीक है। इस बैंक के द्वारा ये किया गया है my account stars today. तो इन्होंने किसको किया है एम्बेसडर? ये किया गया है विराट कोहली को। अब यहाँ पे बैंकिंग के Current Affairs ज्यादा क्यों रख रहा हूँ, क्योंकि देखो जो आपका EPFO का एग्जाम है या फिर जो आपके अब RRB यानी कि ग्रामीण बैंक के एग्जाम्स है, उनमें ये क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो इसीलिए आप लोग थोड़ा सा जो बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं आप इसको ध्यान से पढ़िएगा। महाराष्ट्र के जो सीएम है एकनाथ शिंदे जी, इन्होंने एशिया का लार्जेस्ट क्लस्टर डेवलपमेंट स्कीम जो है वो लॉन्च करी है और इसको भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। पेपर में डायरेक्ट पूछा जाएगा कि एशिया की लार्जेस्ट क्लस्टर डेवलपमेंट स्कीम जो है ये कहाँ पे की गई है, तो ये करी गई है थाने में, इनॉग्रेट करी गई है। ठीक है, ये 323 स्क्वायर फीट की जो एक पूरा एक हाउस बनाया गया है जिसमें हर एक बेनिफिशरी को जो है मिलेगा। तो ये काफी एक इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ये अलग अलग फेजेस में शुरू होंगी। जो पहला फेज होगा इसका डेवलपमेंट का वो छह एरियाज में शुरू होगा, जिसमें कोपरी आ जाता है आपका थाने में ही, ईस्ट में, थाने ईस्ट में पड़ता है। इसके अलावा रोबोड़ी, हजूरी, लोकमान्य नगर और ये बहुत सारे आते हैं। आपको बस इतना याद रखना है कि ये कहाँ पे इनॉग्रेट करा गया है, लॉन्च कहाँ पे करा गया है, तो ये थाने में किया गया है। बाकी जगहों के नाम आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। और अगर मैं बात करूं महाराष्ट्र की ही, तो महाराष्ट्र के सीएम जो है वो तो है एकनाथ शिंदे जी, लेकिन इनके गवर्नर का नाम भी याद रखना, इनके गवर्नर का नाम है रमेश बायस जी। ठीक है, नेक्स्ट पर आते हैं। अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दो स्कीम्स को जो है, जिसका नाम है अमृत धरोहर योजना और मिष्टी योजना, under the Ministry of Environment, Forest and Climate Change to revive wetlands and mangroves across India. अब यहाँ पे पूछा गया है कि मिष्टी में टी क्या क्या मतलब है, तो देखो ये जो दो स्कीम्स लॉन्च करी गई हैं, अमृत धरोहर योजना और मिष्टी योजना। मिष्टी की अगर मैं बात करूं तो मिष्टी की फुल फॉर्म याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, Mangrove Initiative for Shoreline Habitats and टेंजिबल इनकम। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है टी स्टैंड फॉर, तो वो है आपका टेंजिबल। अब ये लॉन्च करी गई है किस मिनिस्ट्री के अंडर करी गई है, तो वो है ministry of environment forest and climate change के द्वारा यहाँ पे करी गई है। अब दोनों स्कीम में फर्क क्या है, तो थोड़ा सा मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ। जो अमृत धरोहर होगा स्कीम, इस स्कीम में क्या होगा, इसमें कोशिश की जाएगी कि जितने भी हमारे कंजर्व्स हैं, जो एग्जिस्टिंग रामसर साइट्स हैं, और उनको कोशिश की जाएगी कि जो सस्टेनेबल इकोसिस्टम डेवलपमेंट है उसको अचीव करने की, साथ ही साथ यहाँ पे पब्लिक पार्टिसिपेशन को भी कोशिश की जाएगी कि आने वाले तीन सालों में बढ़ाया जाए और एक सेंट्रल इको टूरिज्म जो है सेंटर्स बनाए जाएं इको टूरिज्म के। तो यहाँ पे आप लोग नाम से इसको गेस कर सकते हैं अमृत धरोहर को। और वहीं अगर मैं बात करूं मिष्टी योजना की, तो मिष्टी योजना को आप लोग यहाँ से भी समझ चुके होंगे। इसमें क्या रखा जाएगा ध्यान, ताकि एक्सप्लोर करा जाएगा कि कितने पॉसिबल एरियाज ऐसे हैं जिनमें डेवलपमेंट की जा सकती है मैंग्रोव्स की, जिसमें तकरीबन तकरीबन कोशिश की जा रही है 540 स्क्वायर किलोमीटर जो है ग्यारह स्टेट्स और दो यूनियन टेरिटरीज में है, उसको आने वाले पांच साल में कोशिश की जाएगी जो है कवर करने की। और ये शुरू कब होगा, ये फाइनेंशियल ईयर 2024 में शुरू होगा। अब ये भी याद रख लेना, अगले साल की तैयारी भी यहाँ से साथ ही साथ हो रही है। अब ministry of environment and forest change climate change की अगर मैं बात करूं तो यूनियन मिनिस्टर कौन है, तो वो है भूपेंद्र यादव जी। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ पे है, ये राजस्थान से है कॉन्स्टिट्यूएंसी इनकी, ठीक है। तो इतना याद रखिएगा, दोनों स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट होगी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और आपको इनको याद रखना है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी रिसेंटली एक नेवल एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई है, एनुअल नेवल एक्सरसाइज थी जिसका नाम है एकाथा, जिसको एकता भी बोल सकते हो आप लोग, अपने अलग अलग तरीके से बोल सकते हो। इंडिया और मालदीव्स ने यहाँ पे करी है पार्टिसिपेट। कौन सा एडिशन था, तो ये सिक्स्थ एडिशन था। अब यहाँ पे दो चीजें आती हैं, पहला पॉइंट क्या है, पहला पॉइंट ये आता है कि हुई कहाँ पे, मालदीव्स में हुई, नाम क्या है एकता, हुई किस किस के बीच में है, इंडिया और मालदीव्स के बीच में। काफी इंपॉर्टेंट है, मिलिट्री एक्सरसाइजेस पे क्वेश्चंस बनते हैं, याद रखना। और अभी रिसेंटली एक इनॉग्रल जो है पहला एडिशन जो है वो भी हुआ है, किस किस के बीच में, वो हुआ है इंडिया, फ्रांस और यूएई के बीच में। इन तीनों के बीच में भी एक मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज जो है वो रिसेंटली जो है वो कंडक्ट करी गई थी। कहाँ पे हुई है ये भी, आ, तो ये जो है इसमें पार्टिसिपेट किस किस ने किया, तो इंडिया से किया गया था तरकश के द्वारा, आईएनएस तरकश के द्वारा। फ्रांस की अगर बात करूं तो वहां से राफेल, आप लोगों ने न्यूज में पहले भी सुना होगा, लेकिन ये फ्रांस फ्रांस की तरफ से आए थे, इंडिया ने अलग से खरीदे, वो अलग है। और यूएई की जो navy navy maritime patrol aircraft है, इन्होंने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था। अभी हाल ही में ये इवेंट भी जो है हुआ है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। ये अलग इवेंट था बट ये दोनों आप लोगों को पता होने चाहिए। इसके साथ ही आप लोगों को ये भी पता चलना चाहिए कि जो इंडिया और मालदीव्स के बीच में हुई है उसका नाम क्या था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला एडिशन इन तीनों का था, उसमें पूछा जा सकता है कि पहले एडिशन में इनमें से बताओ कौन सी नहीं है, ऑप्शन चौथा कोई एक और आपको दे दिया जाएगा, तो ये दोनों याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी कंपनी ऐसी है जिसने अनाउंस करा है plans to launch the world's first multi sensor earth observation satellite, जिसका नाम है दृष्टि। अब नाम से आप लोगों को इतना आइडिया हो चुका होगा कि ये इंडियन ही होगी, लेकिन यहाँ पे अगर ऑप्शन में आपको मान लीजिए कल को इसरो दे दिया जाएगा या फिर आपको कोई और दे दिया जाएगा, जैसे स्काई रूट एरोस्पेस दे दिया जाएगा, तो कंफ्यूजन हो सकती है। ये किसके द्वारा किया गया है? ये किया गया है Galaxy I space solutions private limited के द्वारा, ठीक है। इन्होंने ये भी क्या है, ये स्पेस टेक स्टार्टअप है जिसने अभी रिसेंटली आईआईटी मद्रास के साथ मिलके भी यहाँ पे ये जो इवेंट है, ये जो पूरा पहला वर्ल्ड का पहला बनाया जा रहा है, तो आप लोग देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट होगा। और कंफ्यूज यहाँ पे करना एग्जामिनर के लिए बहुत आसान हो जाएगा, वो आपको इसरो दे देगा, नासा दे देगा ऑप्शंस में, तो आप आसानी से कंफ्यूज हो जाएंगे। और इसका अगर आपको आंसर नहीं पता होगा तो आप इसको डेफिनेटली गलत करके आएंगे। तो दृष्टि जो है पहला multi sensor earth observation satellite बनाया जा रहा है Galaxy I space solution private limited के द्वारा। तो ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं जो स्टार्टअप कल्चर है अब वो आपके स्पेस टेक्नोलॉजी में भी आ रहा है। जैसे हम लोगों ने पहले स्काई रूट एरोस्पेस देखा था, तो ये इस बार अब ये किसके द्वारा किया गया है? ये ग्लैक्स आई स्पेस सॉल्यूशन के द्वारा किया जा रहा है। तो ये दृष्टि मिशन है जो कि कोशिश की जाएगी कि पहली मिसाइल आपकी 2024 तक जो सैटेलाइट है ये कर दी जाए, और इंडिया की पहली होगी और वर्ल्ड की highest resolution multi sensor imaging satellite है, इसीलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हेडक्वार्टर याद रख लेना बेंगलुरु में ही है, मैक्सिमम आपको वहीं पे दिखेंगे, और 2021 में ही अभी ये शुरू हुई है कंपनी। नेक्स्ट पे आते हैं, जून के महीने में ही एक टीम जो थी इंडियन और जर्मन साइंटिस्ट की, इन्होंने एक नई स्पीशीज ढूंढी है ग्रीन ट्री फ्रॉग की। आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसका नाम रखा गया है Gracialexus pathakensis from the Namdapha tiger reserve. अब देखो यहाँ पे क्या है, जब ये टाइगर रिजर्व आपका न्यूज में आया, बहुत रेयर चांसेस होते हैं कि आपको एग्जैक्ट ये क्वेश्चन पूछा जाए, जो स्पीशीज मिली है नाम दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा किसकी है। वैसे तो आपको ये भी याद रखना है, लेकिन अब जैसे कोई एक स्पेसिफिक नेशनल पार्क है आप लोगों का जो रिजर्व है, अगर वो न्यूज में आता है तो वो इंपॉर्टेंट बन जाता है। पेपर में पूछा जाएगा नाम नामदाफा टाइगर रिजर्व कहाँ पे है। स्टैटिक जीके की बात है, अरुणाचल प्रदेश में आपको मिल जाएगा, इसको आप लोग याद रखना। और जो एक सजेस्टेड कॉमन नेम रखा गया है उसका नाम, इसका भी नाम याद रख लेना, क्या नाम रखा गया है वो है पतकल ग्रीन ट्री फ्रॉक। तो ये भी आप लोग यहाँ पे जो है याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, Fifth world food safety day जो है वो सात जून के दिन मनाया गया है अक्रॉस द ग्लोब, और इसकी थीम क्या थी? तो देखो थीम जो थी बहुत सिंपल थी, फूड स्टैंडर्ड सेव लाइफ, यहाँ पे याद रखना। लेकिन इसके साथ ही आप लोगों को एक और चीज बता दूं, मैंने पहले भी बताया था कि आजकल क्या है थीम कम पूछी जाती है, आजकल स्लोगन्स आते हैं साथ में।
अगर पेपर में पूछा जाएगा कि स्लोगन क्या था तो वो भी आप लोग याद रखना। स्लोगन था food safety is everyone business. बहुत इंपॉर्टेंट है ये, जितनी इंपॉर्टेंट थीम है उतना ही आज की डेट में इंपॉर्टेंट क्या है स्लोगन्स, क्योंकि देखो बहुत सारी चीजें आती है। हम लोगों ने देखा था कि कुछ जगहों पे हैशटैग्स निकाले जाते हैं आजकल। पहले क्या होता था, पहले कोई एक डे होता था उसकी थीम आती थी, फिर अब हैशटैग आते हैं, साथ ही साथ स्लोगन्स आते हैं। तो ये सब अब आपको याद रखना है, खासतौर पे जिसका स्पेसिफिकली मेंशन होता है, तो ये दोनों याद रख लेना आप लोग। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ऐसी है जिसने रिसेंटली लॉन्च करा था Nand Baba milk mission scheme और family ID portal for creation of unique family ID under one family one identity. अब ये किसके द्वारा किया गया है? वन फैमिली वन आइडेंटिटी के तहत कोशिश की गई है यहाँ पे करने की, ये किया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट भी, ठीक है। Nand Baba milk mission scheme जो है इसके तहत कोशिश की जा रही है जितने भी मिल्क प्रोड्यूसर्स है उनको जो मिल्क बेचने में मुश्किल आती है उनको एक रीजनेबल प्राइस मिल जाए, और यहाँ पे इसको लेके किया गया है। इस पूरी स्कीम की जो बजट एलोकेशन है वो है एक हजार करोड़ रुपए का। तो आप लोग देख सकते हैं कितनी बड़ी स्कीम ये है यहाँ पे। और वन फैमिली वन आइडेंटिटी, साथ ही साथ यहाँ पे फैमिली आईडी पोर्टल जो है ये लॉन्च किया गया है, तो दोनों आपको याद रखना है। सीएम कौन है इस समय? सीएम है योगी आदित्यनाथ, जिनको आप यहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपसे पूछा जाएगा कि गवर्नर कौन है, तो गवर्नर है इस समय आनंदी बेन पटेल, इनको भी याद रखना, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 29 के ऊपर। कौन सी ऐसी पर्सनालिटी है इंडिया से जिनको रिसेंटली सिलेक्ट किया गया है for the United Nation Educational Scientific and Cultural Organization यानी कि यूनेस्को के 2023 Michel Bettisi award for biosphere reserve management. और ये आज का एक और मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, ठीक है। इनका नाम क्या है? इनका नाम है जगदीश सुधाकर बाकन जी। इनको यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है यूनेस्को के माइकल बटीसी अवार्ड के लिए। तो ये बायोस्फीयर रिजर्व मैनेजमेंट के लिए मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट ये होने वाला है। ये आईएफएस ऑफिसर है, इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज 2017 बैच के हैं, तो इनको याद रखना। महाराष्ट्र से ये जो है बिलोंग करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन है Gitanjali Iyer, one of the India first English news presenter, या जो हम एंकर भी कहते हैं जिन्हें, on national broadcaster Doordarshan passed away. देखो इनका हाल ही में निधन हुआ है और इन्हें बहुत बड़े बड़े सम्मान से भी सम्मानित किया गया है, लेकिन पेपर में पहला क्वेश्चन क्या आएगा, वो ये आएगा कि गीतांजलि अय्यर का निधन हुआ है, ये किस फील्ड से बिलोंग करती है? तो याद रखना ये न्यूज़ एंकर थी, न्यूज़ प्रेजेंटर थी और पहली इंडिया की थी जो इंग्लिश में न्यूज़ प्रेजेंट करती थी दूरदर्शन पे। तो ये पॉइंट आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। 1947 में इनका जन्म हुआ था। साथ ही साथ जो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, इस तरीके से क्वेश्चन नहीं आएगा, बट मैं जानबूझ के इस तरीके से हम लोग बना देते हैं ताकि आपको ये याद रहे। थोड़ा सा अगर कई बार क्या होता है ओबिचुरीज याद रखना सबसे ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, बट आप इस तरीके से याद रखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से एक दो डिटेल्स और मिलेंगी तो याद रखना। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये थे हमारे जून फर्स्ट वीक के important current affairs. I hope आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया होगा। आ, साथ ही साथ आपको बता दूं जो जून फर्स्ट वीक का Test है वो भी अब आप लोगों का अपलोड हो चुका है हमारी ऐप पे, आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। वहां पे जितने भी 50 टू 60 क्वेश्चंस बन सकते थे वो सब ऐड कर दिए जाते हैं, ताकि क्योंकि अगर एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो उसको डिस्कस कर दिया जाए। आज की क्लास में हम लोग थर्टी टॉप थर्टी क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। मिलते हैं आप लोगों से जल्दी नए लेक्चर के साथ, और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। Okay guys, bye bye, take care, all the best, see you soon.